देखिए इसको इसको कोई कोई फर्क नहीं पड़ा। मेरे को ऐसा बोलते थम्स अप, अब चल, अब चालू कर बोले। तो मैं वापस रिपीट करूं तो चलेगा क्या आपको? एक्चुअली जीडीपीडी वाले बच्चों और बाकी के बच्चों, ये मैं रिपीट कर रहा हूं तो ये शायद अभी हंसेंगे क्योंकि इस कमीने ने रिकॉर्डिंग का बटन प्रेस नहीं किया था। तो मैं ये बता रहा था कि किस तरीके से बच्चों ने एएस का रिवीजन करने को ना, तो उसके लिए मैंने आपको ये बताया था कि एएस के रिवीजन के वक्त आपको एक चीज ध्यान रखनी पड़ेगी कि आपको हर एक एएस के अंदर मास्टर लाइंस आपके पास होनी चाहिए। और उसके लिए मैंने कहा था कि स्टैंडर्ड्स को दो हिस्सों में डिवाइड करो, एक प्रैक्टिकल और एक थ्योरेटिकल। जो प्रैक्टिकल एएस है उसके अंदर सॉल्विंग वाले जो प्रॉब्लम्स है उसको मार्क करके रख दोगे तो आपको सॉल्व हो जाएगा। बट जो थ्योरेटिकल स्टैंडर्ड्स है उन थ्योरेटिकल स्टैंडर्ड्स के लिए आपको बहुत ज्यादा मैंडेटरी है कि आप हर एक एएस में से कुछ मास्टर लाइंस निकाल के रखो जो आपको हेल्प करेगी। जैसे एएस 18 में अगर आप लाइंस देखेंगे तो एएस 18 की आपको ये लाइन साइड में निकाल कर रख देनी है कि what is definition of related party. तो उसके अंदर वो जो पांच पॉइंट्स है वो आपको लिखकर ही निकालने पड़ेंगे। उसके अंदर स्मॉल स्मॉल पॉइंट्स भी नहीं लिखने, सारे जो जो मेजर पॉइंट्स है वो सब लिखकर निकालने पड़ेंगे आपके पास लैंग्वेज में, और उस बुक से वो पढ़कर आपको लिखने पड़ेंगे। Is that okay? जैसे एएस 15 अगर आप देखेंगे तो एएस 15 में कोई इतनी दिक्कत वाली बात नहीं है, वो पूरा प्रैक्टिकल स्टैंडर्ड है। प्लान एसेट क्या है, लीव एनकैशमेंट क्या है, उसके लिए लीव एनकैशमेंट का थोड़ा सा एक पॉइंटर आप लिख लेंगे तो चल जाएगा, बट बाकी की सारी चीजें आप देखेंगे तो पूरी प्रैक्टिकल है। तो थ्योरी में भी कुछ स्टैंडर्ड इजी है, कुछ डिफिकल्ट है। अब इजी वाला स्टैंडर्ड कौन सा है? जैसे अगर आप थ्योरी वाला ये स्टैंडर्ड देखेंगे, गवर्नमेंट ग्रांट इजी है, एएस 11 है वो भी इजी है, बट थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा एएस 18। सेगमेंट रिपोर्टिंग अगर प्रैक्टिकल क्वेश्चन है तो इजी है, बट एक्सक्यूज मी, बट प्रत्येक एएस के आपके पास मास्टर पॉइंट्स चाहिए, पूरा एएस समरी में नहीं चाहिए होता है। प्लीज अपनी डायरेक्टली पिन पॉइंट कर कर एग्जाम में क्या काम आने वाला वो याद करो। एग्जाम में बोल बच्चन काम नहीं आने वाला है, ग्लोबल गेम काम नहीं आने वाला है, तुमको आंसर आ रहा है वो भी काम नहीं आने वाला है। एग्जाम में तो लिखना है ना, लिखना क्या है, इस पॉइंट पर आकर बैठ गए तो तुमको आंसर अपने आप आएगा कि हर एक एएस में मेरे पास मास्टर लाइंस चाहिए जो मुझे याद करनी है। और सारा याद करने की जरूरत भी नहीं है। आपने देखा है कि एएस पर फोकस लिमिटेड एरियाज में जाता है क्वेश्चन आंसर्स में, तो आपको क्वेश्चन और आंसर्स के बेसिस पर आपको पता चलेगा कौन से कौन से पॉइंट्स आपको याद रहने चाहिए। Is that okay? So master lines बनाना, अगर आप में से कोई बच्चा बनाए और मैं अगर उसको रिव्यू करने का मौका मिलेगा तो मैं रिव्यू कर कर दे दूंगा। कुछ तामझाम मत करना, एक के नीचे एक सिर्फ मास्टर पॉइंट्स लिखते चले जाना। समरी पॉइंट्स नहीं होते थे क्या? ऐसे समरी पॉइंट्स लिखते चले जाना हर एक एएस, एएस वन कौन से कौन से समरी पॉइंट्स, वो लाइन ही लिखना, शॉर्ट पॉइंटर्स लिखना ही नहीं। एएस टू कौन से कौन से थ्योरी के लाइन से वो लिखकर निकाल देना। एएस थ्री है ही नहीं शायद से ज्यादा कुछ। एएस फोर कौन से कौन से आइटम से event occurring after the balance sheet date, उसका पूरा डेफिनेशन और क्या करने का। एएस फाइव जो पांच आइटम है वो। एएस सेवन प्रैक्टिकल है। एएस नाइन जो थ्योरी के पॉइंटर्स है वो आपके टेक्स्ट बुक में दिए हुए, वो टेक्स्ट बुक से भी करेंगे तो चलेगा। टेन कुछ प्रैक्टिकल है कुछ थ्योरी है, वो लिख देना। और मैंने आपको बताया था कि सौ पॉइंटर्स के ऊपर आपको पॉइंटर्स नहीं मिलेंगे सारे एएस मिलाकर।
कर दी है, ठीक है। अगर कोई करता है तो मैं उसको रिव्यू करने के लिए तैयार हूं। अब हेडिंग है impairment of asset AS 28, easy standard है। और एएस 28 इंपेयरमेंट का मतलब क्या है समझ जाइए, खराब हो जाना। इंडिया पाकिस्तान रिलेशनशिप इंपेयर्ड, खराब हो गए, गॉट इंपेयर्ड। हमारे स्टैंडर्ड का नाम क्या है? Impairment of assets. सो ये स्टैंडर्ड किस पर काम करता है? असेट्स पर। So let me explain you what does impairment बताता है। मुझे बताओ एक पीपीई क्या होता है? पीपीई डेप्रिशिएट होता है क्या? मतलब हम पीपीई को on the cost asset side दिखाते हैं कॉस्ट को, और फिर उसको सिस्टमेटिकली डेप्रिशिएट करते हैं over its remaining useful life. Do you agree और नॉट? बट बेटा जी मान लेते हैं कि आपकी पीपीई है कुछ, आपकी कोई एक पीपीई है, ऐसे बहुत सारे ट्रक्स है आपके पास, हो सकती है। तो ऐसे मान लो आपके पास 10 ट्रक है, उस 10 ट्रक में से एक ट्रक जा रहा था मस्ती में एकदम झूमते झूमते, आया सावन झूम के, और ये जा गिरा इधर खाई में, ठीक है, ये जाके खाई में गिर गया और ये ट्रक खराब हो गया। अब बेटा जी इस एक ट्रक के लिए आप डेप्रिसिएशन मेथड तो चेंज नहीं कर सकते। कौन सा स्टैंडर्ड है तुम्हारे पास जो ये बता दे कि पाजी इसमें लॉस हुआ है, ये है भी मेरे पास, बेचा भी नहीं है, है भी मेरे पास, बट ये खराब हो गया है। खराब हो गया मतलब इंपेयर हो गया, असेट की क्वालिटी इंपेयर हो गई है। तो इसका क्या करना पड़ेगा हमें? इंपेयरमेंट। से यस और नो। इंपेयरमेंट मतलब कई बार ऐसा होता है कि असेट की क्वालिटी या असेट खराब हो जाती है। आपको पता है आरडीडी आप क्रिएट करते हो, कौन से स्टैंडर्ड में आप आरडीडी सीखे हो, कौन से स्टैंडर्ड में? बट अगर डेटर से पैसा नहीं आने वाला है, इसका मतलब डेटर्स एक असेट है, खराब हो गई है, तो उसको हम क्या करेंगे? इंपेयर। इतने सारे आपने ये सुने होंगे जो ये होते नहीं क्या स्टार्टअप्स, स्टार्टअप्स को हम फंडिंग करते हैं, तो स्टार्टअप को जब फंडिंग करते हैं तो वो हमारा क्या बन जाता है? इन्वेस्टमेंट। फिर उस इन्वेस्टमेंट में से पैसा नहीं आ रहा है तो हम हमारे इन्वेस्टमेंट को क्या कर देते हैं? इंपेयर, इंपेयरमेंट ऑफ असेट। कितनी भारत की हँसी उड़ी थी मैं आपको क्या बताऊँ। यूनिनॉर ने भारत में इन्वेस्टमेंट किया था, that is Telenor ने भारत में इन्वेस्ट किया था इन फॉर्म ऑफ यूनिनॉर। उन्होंने व्यवसाय चालू किया, बहुत एडवर्टीजमेंट किया, उनका जो भी टेलीनॉर के बुक्स में it was written as what? Investment. Yes और नो? क्या दिख रहा था वो? इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट दिख रहा था ना।
अब इन्वेस्टमेंट के लिए हमको क्या बोला गया, long term investment should be reduced to the cost, eh, sorry, should be valued at market value if there is a permanent reduction in the value of investment, ये पढ़ा था। बट कई बार ऐसा हुआ कि गवर्नमेंट की रूलिंग्स आई कि नहीं, वो लाइसेंसेस ही कैंसिल, मतलब उन्होंने जितना भी इन्वेस्ट किया भारत में, उन्होंने बोला बहुत कॉम्प्लिकेटेड है भाई, इसका कहां मार्केट वैल्यू निकालेंगे, इसको पूरा का पूरा इंपेयर किया और पूरे भारत के सिस्टम पर थूथू हुई इंटरनेशनल मार्केट में कि कोई कंपनी फॉरेन से इधर आती है and they don't have immunity और they don't have a guarantee कि यहां की पॉलिसी सेम रहेगी कि नहीं रहेगी। मतलब ए राजा ने लाइसेंस दिया, लाइसेंस उन्होंने बाकायदा पैसे पेमेंट कर कर दिया और उनका इन्वेस्टमेंट पूरा बेसिस था इसके बेसिस पर, और आगे चलकर क्या हो गया कि पूरी की पूरी पॉलिसी खराब हो गई। तो उसके बाद में क्या करेंगे हम, असेट को इंपेयर करना पड़ेगा क्योंकि हमारा जितना भी खर्चा हुआ था वो सब बर्बाद हो गया। नैनो के केस में भी सेम हुआ, बहुत सारे एंसिलरी यूनिट्स वहां पर आकर बैठ गए थे, फिर असेट क्या हो गई, इंपेयर। यस। कई बार ऐसा होता है कि गवर्नमेंट की पॉलिसी आती है कि इधर बहुत ज्यादा बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट होगा, ये होगा, फलाना होगा, ढिंगड़ा होगा, लोग आजू बाजू में लैंड एक्विजिशन कर लेते बहुत बबल रेट पर, और फिर आगे जाके पता चलता है कि भाई साहब ये कभी उस वैल्यू पर आ ही नहीं सकती, इसको बैलेंस शीट में हिस्टोरिकल कॉस्ट पर दिखाना जमीन को गलत चल रहा है, ये एसेट इंपेयर हो गई, इतनी वैल्यू कभी निकल ही नहीं सकती। अब तुम जमीन को मुझे बताओ, तुम डिप्रिशिएट कर सकते हो क्या? नहीं। जमीन को किस पर दिखाने का? हिस्टोरिकल कॉस्ट पर। अब तुम बोलेंगे नहीं हम रिवैल्यूएशन वैल्यू लेंगे, अरे नहीं कर सकते। एएस टेन बोलता है अगर एक असेट को रिवैल्यूएशन मॉडल दिया तो उसकी सभी असेट को रिवैल्यूएशन मॉडल डालो। तुम बोल रहे भाई मुझे इसको रिवैल्यूएशन मॉडल पर नहीं डालना, इसकी वैल्यू इंपेयर हो गई है। तो कोई एक स्टैंडर्ड चाहिए ना जो बोल रहा है कि अगर उसकी वैल्यू सही में कम है और वो कभी मिल ही नहीं सकती आपको उतनी वैल्यू, तो उसको कॉस्ट पर लिख कर देने का कोई सेंस नहीं है, उसको इंपेयर करना पड़ेगा। यस और नो? एक न्यूज गूगल करिए, टेलीनॉर राइट्स ऑफ, नहीं, investment in India, Telenor writes off investment in India, मारा सर्च। तो मैं पढ़ के पढ़ाऊं आपको। Telenor on the other hand is constantly struggling with the financial performance. For instance, its total impairment loss and write-downs were 5825 crore during 9 months of 2016. Previously in 2012, it had written off rupees 3500 crore Indian asset or India assets. Yes or no? तुम्हारे को आई क्या नहीं न्यूज में? श्री राम जानकी बैठे हैं। क्या भगवान को याद करना पड़ता है तुम्हारे साथ बात करने के बाद? खुल जा चिमचिम, इंटरनेट नहीं है मेरे पास। ये इंटरनेट है क्या इधर? कौन सा, कौन सा रियलमी किधर है?
ओप्पो एफ इलेवन कौन है? नहीं आ रहा ये। ओप्पो ले लूं? पोको, अच्छा लो डेटा मोड कुठे गेला आमचं? Where is my internet, where is my Safari? हाँ इकडे। अबे नहीं आया इंटरनेट यार, मेरे को पता नहीं मेरे को क्यों खुजली सूझती है ना, पता नहीं मेरे को कभी कभी है ना। अरे यार अभी पासवर्ड डाल इधर, आनंद आईफोन हो जाता है क्या देख, पासवर्ड पता नहीं। ठीक है तू डाल अभी इधर पासवर्ड कहाँ पे। हाँ हो गया पक्का, चलो हाँ ये देख लो। Previously in 2012, it had written off rupees 3,500 crore India assets. Besides getting mired in re- regulatory cobweb, Telenor India case also highlights that even serious players are unable to realize their folly and see which way the wind is blowing. News में अगर आप देखेंगे, हम्म, ये दिख रहा है, Etisalat writes off 820 million against Indian operations. ये थुथु ही थी। ये कौन सा एएस काम करता है? इंपेयरमेंट ऑफ असेट एएस 28, जिसके अंदर वो सारे इन्वेस्टमेंट के साथ गेम नहीं कर रहे, कोई एक इन्वेस्टमेंट उसका परफॉर्म नहीं कर रहा है, तो इसीलिए उसको क्या करना पड़ता है? Impair. Impair means write off. Is that okay? Here we go now and understand the next part of the story. तो सुनते जाइए राजा बेटा जी मेरी स्टोरीज को। अभी एएस 28 को समझने के पहले आपको कुछ चीजें और समझनी पड़ेगी। What is carrying amount? Can anyone tell me what is carrying amount? Carrying amount is the value at which the asset is carried forward in the balance sheet. So for example, what is the carrying amount formula for PP? It is cost less accumulated depreciation. अगर revaluation surplus है तो आपकी एंट्री क्या हो जाएगी? Cost plus revalue plus और minus revaluation surplus and less what? Depreciation is what, my dear friend, carrying amount. Carrying amount is nothing but the value which is carried in the balance sheet. Do you all agree? फिर मैं आपको बोल रहा हूं कैरिंग अमाउंट को कंपेयर करो कंपेयर करो रिकवरेबल अमाउंट के साथ। किसके साथ? Recoverable amount. Now what is recoverable amount? Recoverable amount is higher of value in use और सेलिंग प्राइस और, और, और net selling price of asset. So जरा ध्यान से सुनो, ए और बी लिखा मैंने। मैंने क्या बोला? कैरिंग अमाउंट जो बैलेंस शीट में, उसको कंपेयर करो किसके साथ? रिकवरेबल अमाउंट के साथ। What is recoverable amount? It is value in use और I will say selling price of an asset, whichever is higher, ये रिकवरेबल अमाउंट बनेगा। अब आपका क्वेश्चन आएगा, sir what is value in use? So बेटा जी मैं फर्स्ट पॉइंट लिखा, second point value in use क्या है? वैल्यू इन यूज क्या होता है बेटा जी? कोई एक ऐसी असेट है जिसके आप कैश फ्लोज प्रोजेक्ट कर सकते हो। कैश फ्लोज मतलब इस असेट से कितना इनफ्लो मिलेगा मुझे कैश का, सही सर नो? इनफ्लोज कितना मिलेगा कैश का? पहले क्या प्रोजेक्ट करोगे? इनफ्लोज ऑफ कैश। कुछ असेट का इनफ्लोज नहीं प्रोजेक्ट कर सकते, बट कुछ असेट का आप कैश फ्लोज प्रोजेक्ट कर सकते हो। तो can I not से कैश फ्लोज लीजिए ईयर वाइज, 1 2 3 4 5 6 7, ऐसे ईयर वाइज कैश फ्लोज लिए, एग्रीड। फिर अगर आपको याद होगा तो आपने एक स्टैंडर्ड किया था अभी थोड़े दिन पहले, that standard was AS 15। उसके आगे आप क्या करते थे? डिस्काउंटिंग फैक्टर लेते थे, से यस। ये डिस्काउंटिंग फैक्टर लेने के बाद में आपको क्या मिलती थी? पीवी। इस पीवी का summation is called as value in use. क्या हो रहा है पता है क्या? आज आपके बुक्स में कैरिंग अमाउंट है, कैरिंग असेट मतलब आपके 10 लाख रुपए आज आपकी असेट क्या है, एग्रीड, आज की तारीख में। और ये असेट है तो there are future economic benefit. ये फ्यूचर इकोनॉमिक बेनिफिट आपको आज नहीं मिल रहे, फ्यूचर में मिलने वाले। और फ्यूचर में मैक्सिमम कितने बेनिफिट मिलेंगे ये आपको पता है, आप प्रोजेक्ट कर पा रहे हो। इसको मैं डिस्काउंट कर कर किस पर लेके आ जाऊंगा? Present value. मान लेते हैं प्रेजेंट वैल्यू 8 लाख है और आपके बुक्स में कॉस्ट दिख रही है 10 लाख, तो आप मुझे बताइए उससे फ्यूचर इकोनॉमिक बेनिफिट कितने के मिलने वाले प्रेजेंट वैल्यू टर्म्स? 8 लाख। आपको क्लियर क्लियर इंडिकेटर है कि भाई ये इंपेयर हो गई है असेट। अबे value in use is nothing but present value of the cash flows from that asset, say yes और नो। अगर मान लो तुमने एफडी करी, 5 लाख की एफडी करी, बैंक डूब गई, कितने रुपए मिलने वाले? 3 लाख रुपए मिलने वाले, 3 लाख रुपए मिलने वाले। आप अपने दिल से पूछिए कि उसको 5 लाख पर दिखाऊं कि 3 लाख पर दिखाऊं, क्योंकि उसकी आज की तारीख में प्रेजेंट वैल्यू 3 लाख है। भले ही तुम्हारे पास डॉक्यूमेंट सर्टिफिकेट सब है 5 लाख का, अबे कैरिंग अमाउंट है 5 लाख मेरे भाई, निकलेगा कितना? 3 लाख के ऊपर नहीं निकलेगा। सेस आज तुम्हारे बुक्स में एफडी है, एफडी नहीं इन्वेस्टमेंट है, शेयर्स 5 लाख का, बट उस शेयर की वैल्यू है 8 लाख, मतलब उसकी नेट सेलिंग प्राइस ज्यादा है। तो राजा बेटा जी उस केस में आप क्या लेंगे, उसकी नेट सेलिंग प्राइस लेंगे। कुछ असेट की सेलिंग प्राइस भी अवेलेबल होती है। So what is value in use, sorry what is recoverable amount, recoverable amount is value in use और net selling price whichever is higher. इससे हमें यह पता चलता है कि उस असेट के कैरिंग अमाउंट के कंपैरिजन में हम कितने रुपए इकट्ठे कर सकते हैं, कितने फ्यूचर इकोनॉमिक बेनिफिट है। सही है सर नो? तो मैं क्या सेकंड पॉइंट लिख सकता हूं? सो वैल्यू इन यूज क्या है तुमको समझ में आया ओरली? अबे समझ में आया क्या? थर्ड पॉइंट, अच्छा नेट सेलिंग प्राइस को बताना जरूरी है कि समझ में आ जाएगा? नेट सेलिंग प्राइस मतलब selling price in the ordinary course of the business less expenses to sell, तो आपको क्या मिल जाएगा? नेट सेलिंग प्राइस। ये इन्वेस्टमेंट में भी देखा था, शेयर्स को बेचा तो शेयर्स को बेचने का क्या प्राइस है, minus brokerage, you will get net selling price. अच्छा कुछ असेट का सेलिंग प्राइस नहीं होता तो मत लो, उस केस में से वैल्यू इन यूज आएगा। बोलो हाँ पक्का? सो राजा बेटा जी मैं थर्ड पॉइंट लिखता, if carrying amount is less than recoverable amount, तो कैरिंग अमाउंट आपके बुक्स में 100 है और रिकवरेबल अमाउंट 120 है, तो बेटा जी asset is not impaired. Agreed? So can I not say asset will be carried at 100, that is carrying amount only, yes or no? Carried at 100, that is carrying amount only. मतलब मसला कब नहीं है, अगर carrying amount is lower than the recoverable amount, then you will continue that carrying amount. There is no question of providing impairment. Second, uh, fourth, if carrying amount is more than recoverable amount, if carrying amount is what? More than recoverable amount. Do you understand the meaning of this? Carrying amount ज्यादा है किसके कंपैरिजन में? Recoverable amount. Agreed? तो आप क्या करेंगे? Asset will be written off to recoverable amount. Asset will be written off to what? Recoverable amount. Now comes the question, carrying amount is 100, recoverable amount is 90. अभी 90 कैसे निकाला? Higher of value in use और net selling price. Says so बेटा जी उस केस में asset will be written off to recoverable amount. इसकी एंट्री कैसे होगी? सो एंट्री देख लीजिए, पहले सिंपल एंट्री करके बताता हूं। एंट्री होगी, हम लिखेंगे इंपेयरमेंट लॉस To asset account. Impairment loss किधर हिट करेगा? P and L account. Say yes. So पहले मुझे बताओ हमने स्टार्ट कहां से किया स्टैंडर्ड? एकदम ब्रीफ में मैंने बताया कैरिंग अमाउंट क्या होती है, the amount which is there in the balance sheet. हमारी जिम्मेदारी होती है कि हमारी जो असेट्स है वो उतनी रकम तो कम से कम जनरेट कर कर देगी। अगर हमारी असेट उतनी रकम जनरेट नहीं कर रही है तो वो इंपेयर हो गई है, बट उतनी रकम तो जनरेट कर कर देगी। इसका मतलब क्या है कि हमें उसकी रिकवरेबल अमाउंट निकालनी पड़ती है। रिकवरेबल अमाउंट खुद अपने आप से बताता है कि क्या मतलब होता है उसका, कि उस असेट के कितने रुपए रिकवर होंगे। बट वो कितने रुपए रिकवर होंगे, हर एक असेट, कुछ असेट की सेलिंग प्राइस होती है और कुछ असेट का वैल्यू इन यूज निकलता है। वैल्यू इन यूज मतलब क्या कि उस असेट का कैश फ्लोज कितना है, उन कैश फ्लोज को लेकर टोटल करो उसका, तो वो आपको पीवी मिलेगा, PV of future cash flows. और दूसरा क्या करेंगे बेटा जी, नेट सेलिंग प्राइस। इन दोनों में से whichever is higher will become what your recoverable amount. अब इस रिकवरेबल अमाउंट को कैरिंग अमाउंट के साथ कंपेयर करो, अगर कैरिंग अमाउंट कम है छोड़ दो, कुछ मत करो, सही चल रहा है, इंपेयरमेंट नहीं हुआ है, और considering the concept of prudence हम उसको हायर वैल्यू पर नहीं लेके जा सकते, कैरिंग अमाउंट पर ही। बट अगर carrying amount is higher than the value, uh, sorry recoverable amount, तो in that case what we are going to do, we are going to provide for impairment. Impairment कितना, रिकवरेबल अमाउंट और कैरिंग अमाउंट के बीच का डिफरेंस है, यस और नो? मुझे पता है अभी आपके दिमाग में कुछ क्वेश्चंस आ रहे होंगे, सर बट ऐसी कुछ असेट होती है जिसका वैल्यू इन यूज निकल ही नहीं सकता, कैश फ्लोज निकल ही नहीं सकते। जैसे आप इधर देखो, ये पोडियम है, इस पोडियम का कैश फ्लोज क्या है, इसका सेलिंग प्राइस क्या है, नहीं पता आपको। ये लाइट्स फिटिंग्स कैसे पता करेंगे सर? इसके लिए आगे आएगा सीजीयू नाम का एक कॉन्सेप्ट है। बट ऐसी कुछ असेट्स है जिसका हम ये निकाल सकते हैं, मतलब या तो उसका वैल्यू इन यूज या नेट सेलिंग प्राइस निकाल सकते हैं, कुछ भी निकाल सकते हैं, तो उसको किसके साथ कंपेयर करेंगे, कैरिंग अमाउंट के साथ उसको कंपेयर करेंगे। और ये कब कंपेयर करना ये भी बात बताता हूं। क्या क्या समझे आप? इंपेयरमेंट मतलब क्या, reduction in the value of asset. पहले ये बताओ है कि नहीं है। इसको किसके साथ कंपेयर करना, ये असेट की बात चल रही है, तो असेट की क्या होती है, कैरिंग अमाउंट होती है। उस कैरिंग अमाउंट को किसके साथ कंपेयर करोगे, recoverable amount. Recoverable amount is what, higher of value in use और net selling price. What is value in use? You project future cash flows, you discount them and you get what? Present value. So present value of all the cash flows from the asset is nothing but, my dear friend, value in use. Value in use or, uh, net selling price, whichever is higher will become what your recoverable amount. If carrying amount is greater than, sorry, less than recoverable amount, no impairment. Don't provide for impairment loss. But if carrying amount is greater than recoverable amount, then you should provide for what? Impairment. Say yes or no? So मेरे रसगुल्ले बच्चों, क्या आप ये लिख कर लोगे कि पहले, फिर हम आगे बात करेंगे। इसके बाद में मैं कुछ और बातें करूंगा।
स्क्रॉल करूं? Shall I proceed? अच्छा ठीक है, लिखो जल्दी लिखो। क्या ऊपर करूं? अरे वो लिखे नहीं है। हाँ ये ले भाई, हुआ लिख कर ये?
चलिए अभी सुनिए मेरी बात। स्टैंडर्ड की रूपरेखा समझने के लिए आपको थोड़ा सा इसमें समय लगेगा, बट अभी के लिए आपको यह समझा होगा कि कैरिंग अमाउंट क्या होता है, रिकवरेबल अमाउंट क्या होता है, और carrying amount is greater than recoverable amount, that is in you are gonna provide for the impairment. Is that okay? So अब जरा ध्यान से सुनिए मैं क्या बता रहा हूं। बेटा आप पहले इंपेयरमेंट क्या है ये पढ़ लेते हैं, तो आप सभी लोगों को इधर टेक्स्ट बुक में आने के लिए कह रहा हूं, इधर आ जाइए। अच्छा, स्टैंडर्ड एक और चीज की वजह से इजी हो सकता है आपके लिए, अगर आपने बाकी के स्टैंडर्ड कर लिए और फिर लास्ट में करोगे तो बहुत आसान जाएगा ये। फिर हम इस पूरे बिजनेस की रूपरेखा देखेंगे। AS 28 prescribes procedure that an enterprise applies to ensure that assets are carried at not more than their recoverable amount. क्या पूरी क्लास को रिकवरेबल अमाउंट पता है? It is higher of value in use और net selling price. If carrying amount of an asset exceeds its recoverable amount, then the asset is said to be impaired, and this standard requires that the enterprise to recognize an impairment loss. Impairment loss की मैंने मोटा-मोटी एंट्री दी। एग्रीड? ये स्टैंडर्ड कुछ लेवल पर अप्लाई नहीं करेगा AS to inventories, क्योंकि कॉस्ट और एनआरवी व्हिचएवर इज लोअर, ये खुद AS2 नहीं बोला है। Asset arising from construction contracts and राजा बेटा जी financial assets which is, uh, including investment that are included in the scope of AS 13 accounting for investment and DTA, in assets के लिए इंपेयरमेंट वाला स्टैंडर्ड अप्लाई नहीं करेगा। नाउ जरा ध्यान से सुनिए, कैरिंग अमाउंट क्या है आपको पता है क्या? Carrying amount is the amount at which an asset is recognized in the balance sheet after deducting any accumulated depreciation and accumulated impairment losses thereon. क्योंकि बेटा जी इंपेयरमेंट लॉस भी असेट में से लेस ही करते हैं ना आप, बोला हाँ है ना, तो इसके पहले का कोई इंपेयरमेंट लॉस है तो वो भी क्या करेंगे, less. So what is the carrying amount? Carrying amount is the value at which an asset is shown in the balance sheet after deducting the accumulated depreciation and accumulated impairment loss. और इंपेयरमेंट लॉस क्या है वो अभी बता रहा हूं। डेप्रिसिएशन अमोर्टाइजेशन क्या है? Depreciation is nothing but systematic allocation of depreciable amount over its useful life. क्या ये हमने AS 10 में पढ़ा था क्या? Now what is the depreciable amount? Depreciable amount is cost minus scrap value, estimated scrap value, yes or no? So depreciable amount is the cost of an asset or other amount substituted for the cost in the financial statement less its residual value. याद आ रहा है? पुट्टे, रिकवरेबल अमाउंट क्या है? Recoverable amount is higher of an asset net selling price and its value in use. Higher है क्या? ए पिंटिया, अब तुम मुझे बताओगे What is value in use? ये हम कौन से पेज नंबर पर है? 28.4। आगे आप पढ़िए क्या लिखा है। Value in use is the present value of estimated future cash flows expected to arise from the continuing use of an asset and from disposal at the end of its useful life. जिन बच्चों का एफएम हो गया, कैपिटल बजटिंग हो गया, उनको समझ में आएगी ये चीज और क्लियरली। तो जो आप कैपिटल बजटिंग में प्रोजेक्शन करते हो कैश फ्लोज का और लास्ट में उसका सेलिंग प्राइस, ये सभी मिलाकर आपको क्या मिलेगा? उसका कैश फ्लोज। अब तुम बच्चों को बताता हूं, कोई एक असेट है तो उस असेट के मुझे कौन से कौन से कैश फ्लोज मिलेंगे। सो कैश फ्लोज हर साल उसको जब यूज करूंगा तो कुछ पैसा मिलेगा और लास्ट में उसको सेल कर कर जो मुझे मिलेगा वो भी कैश फ्लो ही है मेरे को उस असेट से। मतलब उस असेट से मुझे कितने रुपए मिल सकते हैं उन सभी को प्रोजेक्ट करिए ईयर वाइज और उसको डिस्काउंट करिए तो आपको मिल जाएगा वैल्यू इन यूज। तो क्या बोला है? प्रेजेंट वैल्यू बोला है। प्रेजेंट वैल्यू बोला है मतलब क्या? प्रोजेक्ट करो cash flows, future cash flows और उसको क्या करो? डिस्काउंट, तो आपको क्या मिलेगा? Present value. Value in use is the present value of estimated future cash flows expected to arise from continuing use of an asset and from its disposal at the end of its useful life. Yes or no? Now राजा बेटा जी, स्टेप नंबर 1 क्या होता है? Estimating the cash flows. Step number 2 क्या होता है? Applying the discount rate. तुम्हारे लिए गुड न्यूज है, दोनों ही तुमको दिए जाएंगे। एस्टिमेटिंग व्हाट? कैश फ्लोज, और फिर सेकंड स्टेप क्या है? डिस्काउंटिंग। तो बेटा जी इसको थ्योरी में पढ़ने की जगह प्रैक्टिकली पढ़ते हैं। एक नीचे एग्जाम्पल दिया है। सो ये दिख रहा है कि AB limited is a machine producing pens, remaining life is 5 years, expected cash flows are as follows. So 1 2 3 4 5, आपको क्या क्या मिल रहा है कैश फ्लोज? 5 lakh, 6 lakh, 6 lakh 50,000, 7 lakh, 8 lakh plus scrap value if any. मतलब असेट को यूज करने से कितना कैश फ्लोज मिलेगा प्लस व्हाट स्क्रैप वैल्यू जो उसको सेल करने से मिलेगा। इसको हमने क्या किया, 10% अगर डिस्काउंटिंग फैक्टर है तो डिस्काउंट किया, और बेटा जी इधर आपको क्या मिल गया, उसका वैल्यू इन यूज। सही है बेटा, वैल्यू इन यूज में कोई भी एस्टिमेट नहीं ले सकते आप। एस्टिमेट मतलब कि हम आगे एक्चुअली ये एस्टिमेट ही है, मैं स्वीकार कर रहा हूं, कैश फ्लोज प्रोजेक्ट कर रहे हैं, मतलब एस्टिमेट ही है, बट ऐसा कोई एस्टिमेट नहीं ले सकते कि आगे चलकर हम ये ये नया इन्वेस्टमेंट करेंगे और इस इन्वेस्टमेंट की वजह से इसके कैश फ्लोज और बढ़ जाएंगे। इसको स्टैंड अलोन बेसिस पर देखना होगा, आपके फ्यूचर इन्वेस्टमेंट के बेसिस पर आप ये काम नहीं कर सकते। जैसे फॉर एग्जांपल आपके पास एक फैक्ट्री है, उस फैक्ट्री का अभी कैपेसिटी है 70% बाय एंड लार्ज, तो कैश फ्लो 70% से निकलेंगे। बट आपका ऐसा प्लान है कि आगे चलकर हम और एक प्लांट डालेंगे जिस प्लांट के लिए इसका रॉ मटेरियल यूज हो जाएगा तो इसकी कैपेसिटी 100% हो जाएगी, तो हमको कैश फ्लोज और अच्छे मिलेंगे, वो नहीं चलता है। आपको ध्यान रखना है कि इस असेट का स्टैंड अलोन बेसिस पर क्या कैश फ्लोज है वो लेना है। Future planning should not be taken into consideration. Yes और नो? प्योर प्योर असेट की वजह से कितने कैश फ्लोज है, तुम्हारी फ्यूचर एक्शंस इसके कैश फ्लोज को कंसिडर नहीं करना है। चेक करो इधर क्या क्या लिखा है।
Future cash inflows और outflow expected to arise from future restructuring plan to which entity is not yet committed to be ignored. ये कीवर्ड क्या है? एक्सक्लूजन। मतलब कैश फ्लोज में फ्यूचर रिस्ट्रक्चरिंग प्लान आपके नहीं लेंगे, क्योंकि लोग बच्चनबाजी करते हैं ना कि इससे ये कैश फ्लोज आ जाएगा, वैसा नहीं चलेगा। Future restructuring plan can not be considered. Next, any future capital expenditure enhancing the capacity of asset to be excluded. Cash flows from financing और tax receipt should be excluded. Now comes a question, आपने असेट को गिरवी रखकर कुछ कैश फ्लोज ले लिए, वो फाइनेंसिंग हुआ गिरवी रखकर, वो असेट के यूज से नहीं आ रहा है, वो कैश फ्लोज नहीं ले सकते। सही है? और कई बार क्या होता है कि एक असेट के वजह से टैक्स बेनिफिट मिलता है, ये आपको एफएम में समझेगा, टैक्स बेनिफिट को भी कंसिडर नहीं करना है। इंक्लूजन्स कौन से लेने, सिर्फ ये लेना है, net cash flows from continuing use of the asset and net cash flow from disposal of the asset towards the end. ए, समझेगे नहीं? हैप्पी? सो मुझे बताइए, आप मुझे बताओ वैल्यू इन यूज समझ में आया क्या? आपको क्या प्रोजेक्ट करना है? Cash flows. सेकंड स्टेप क्या करना है उसको? डिस्काउंटिंग। क्या एग्जाम में दोनों ही चीजें दी जाएगी क्या? यस। उसके बाद में उसका क्या निकालना है? Present value. So that will be called as what? Value in use. The second was what? Recoverable amount लेना है, तो आपको और एक चीज चाहिए, net selling price. Net selling price मतलब असेट कितने में बिकेगी less any expenses to sell. This is net selling price. ध्यान से सुनो, कई बार किसी असेट की नेट सेलिंग प्राइस नहीं पता होती। अब इसकी वायरिंग क्या, इसकी नेट सेलिंग प्राइस नहीं पता है, तुम बोले वैल्यू इन यूज भी नहीं पता, ठीक है नहीं है, अज्यूम करो किसी की वैल्यू इन यूज पता है, नेट सेलिंग प्राइस नहीं पता है। In that case net selling price can be assumed to be value in use only. Is that okay? तो क्या लिखा है देखो, recoverable amount, if it is not possible to determine net selling price due to non availability of active market, no basis for reliable estimate, then recoverable amount is equal to value in use. Yes or no? If value in use of the asset is not available, then net selling price cannot be considered as recoverable amount and impairment of such asset will be done in CGU. Now what is the CGU? Is cash generating unit, I'll tell you. ये समझे कि नहीं? किसी असेट की नेट सेलिंग प्राइस नहीं पता है तो उसकी क्या ले लेंगे? Value in use as what? Value in use as what? Recoverable amount. तो मैंने क्या बोला, देखो देखो जरा ध्यान से, नेट सेलिंग प्राइस नहीं पता है, वैल्यू इन यूज पता है, तो उसको हम क्या ले लेंगे? हाँ, recoverable amount, amount is what? Value in use. But अगर किसी की नेट सेलिंग प्राइस पता है, वैल्यू इन यूज नहीं पता, एग्रीड, तो इधर बोल रहे हैं recoverable amount can't be estimated. मतलब ऐसा मत बोल देना कि उसकी recoverable amount is equal to net selling price. नहीं, नेट सेलिंग प्राइस नहीं पता रहा तो चलता है, वैल्यू इन यूज पता होना चाहिए। वैल्यू इन यूज पता है तो recoverable amount is value in use. तुम्हें नेट सेलिंग प्राइस पता है, वैल्यू इन यूज नहीं पता है, तो then you have to proceed to CGU concept. CGU concept क्या मैं बताऊंगा, मुझे नहीं समझा, बताओ। आपको वैल्यू इन यूज पता है, मतलब इधर सबसे इंपॉर्टेंट कौन सा कॉन्सेप्ट है? Value in use. Value in use पता है, नेट सेलिंग प्राइस नहीं पता है, recoverable amount is value in use. आपको नेट सेलिंग प्राइस पता है, वैल्यू इन यूज नहीं पता, you cannot say that recoverable amount is selling price. You will have to go to the CGU concept, which is later on. Say yes. ये लिख कर लेना है आपको। अरे एक और यस बच गया रे, 25 मेरे को अभी दिखा, खत्म ही नहीं हो रहे साले। झाले क्या था? ठीक है, बता दूं फिर अभी, शैल I proceed? सुनो, एंट्री क्या होगी बेटा, सुनो एंट्रीज क्या क्या होगी। जर्नल एंट्री, इंपेयरमेंट लॉस की एंट्री होगी, impairment loss to what? Asset, agreed, अगर हुआ तो। और impairment loss is what? The difference between carrying amount and recoverable amount. If carrying amount is greater than recoverable amount, is that okay? But ये इंपेयरमेंट लॉस किधर जाएगा? It will hit what? P and L. But कई बार पी एंड एल में नहीं जाएगा। अगर वो असेट पहले रीवैल्यूएशन हो चुकी है और उसका कोई रीवैल्यूएशन रिजर्व रहेगा तो it will first reverse the revaluation reserve and the balance if any will charge to what? P and L. So अगर कॉस्ट मॉडल फॉलो कर रहे हैं तो हम कहां जाएंगे? पी एंड एल में। बट अगर मान लो पहले असेट इंपेयर हो चुकी है, ए सॉरी रीवैल्यू हो चुकी है, तो हमारी एंट्री क्या हो जाएगी? Revaluation reserve if any.
P and L account debit, ये कौन सा balancing figure? To what? To impairment loss. तो मुझे बताइए इंपेयरमेंट लॉस पहले किसके अगेंस्ट बुक करेंगे? Revaluation reserve. तो अगर मैं ये पहला वाला हटा दूं तो चल जाएगा क्या? मतलब ट्रिक ये है कि रिवैल्यूएशन रिजर्व रहा उस असेट का तो पहले वो नॉक ऑफ होगा, फिर पी एंड एल एंड फिर what? Impairment loss. But technically impairment loss should go and hit the P and L account, but revaluation reserve है तो पहले किसको हिट करेगा? Revaluation reserve in respect of that asset. So लिख दो जर्नल एंट्री, लिख कर ले लो, फिर मैं आपको इसकी थ्योरी पढ़ाता हूं और फिर अभी आप धपाधप धपाधप छह सात क्वेश्चन कर लेंगे अभी। हम्म। तेरा यही क्वेश्चन है ना, कब छोड़ोगे? फिर क्या क्वेश्चन है? ठीक है, शैल we proceed? ये डिस्काउंट रेट कुछ नहीं है, ये भी नहीं। हाँ इधर देख लो, Recoverable amount is greater than carrying amount. हम कौन से पेज नंबर पर है? 6। क्या बोला? Recoverable amount is greater than what? Carrying amount. बेटा अगर रिकवरेबल अमाउंट कैरिंग अमाउंट से बड़ा है तो देयर इज नो इंपेयरमेंट, पक्का ना? तो ये देख लो, उधर नीचे हाईलाइट कर दो, ignore the difference, asset is carried at book value, that is carrying amount only, yes और नो? बट एएस 10 के हिसाब से, एएस 10 बोलता है, एएस 28 नहीं, उसकी यूजफुल लाइफ हम रिवाइव कर, रिव्यू करते हो, हम उसका डेप्रिसिएशन मेथड रिव्यू करते हैं एवरी ईयर, याद करो बे। तो उधर क्या लिखा है? Even if there is no impairment loss, still the following to be revived, remaining useful life, depreciation method and residual value. ये कौन बोलता है? एएस 10, सिर्फ याद दिला रहा हूं। Happy? Case 2, recoverable amount is less than carrying amount, there is an impairment loss. Treatment will depend whether asset is valued at cost model, तो वो कहां चला जाएगा? P and L, से यस। और अगर रीवैल्यूएशन मॉडल था तो अगर उसका रीवैल्यूएशन सरप्लस है, so adjust impairment loss to the extent of revaluation surplus, remaining balance if any in P and L. But अगर नो रीवैल्यूएशन सरप्लस है तो written off in P and L, yes और नो?
और कई बार impairment loss is greater than the carrying amount, उस केस में you should recognise it as a liability if AS 29 gives the permission. कई बार ऐसा होगा कि इंपेयरमेंट लॉस ज्यादा रहेगा in comparison to the assets. एक एग्जांपल देता हूं, आपका एक फैक्ट्री है और उस फैक्ट्री में आपकी कुछ प्रॉब्लम की वजह से कुछ गैस लीकेज हुआ और उसके वजह से बहुत सारे लोगों की डेथ हो गई। अब डेथ हो जाने की वजह से वो जो पूरी फैक्ट्री थी उसके कैरिंग अमाउंट से कई गुना ज्यादा बड़ा आपका इंपेयरमेंट हो गया कि इतना पैसा देना पड़ेगा। So when the impairment loss is greater than the carrying amount of all the assets, in that case you should recognize a liability if AS 29 बोलता है कि ये लायबिलिटी होगी। AS 29 प्रोविजन करने के लिए क्या बोलता है कि provision is a liability which can be reliably estimated. तो अगर आपका इंपेयरमेंट लॉस कैरिंग अमाउंट से ज्यादा है तो लायबिलिटी दिखाओ, बट लायबिलिटी कब? When there is a present obligation. तो फिर AS 29 पिक्चर में आ जाता है। Enterprise should recognise liability only if required by other accounting standard which is AS 29. Happy? Hmm, आ जाओ, please come down to the blue question number 1. Easy peasy standard है, कभी कभी बोनस बोनस मार्क्स मिल जाते हैं। A limited purchased an asset for rupees 8 lakh. The life was expected to be 10 years. The company provides depreciation 10% on straight line method. At presenting, at present the remaining life is 3 years and the recoverable amount of the asset is estimated at 90,000. प्यारा बच्चा खुद बोला रिकवरेबल अमाउंट कितना है। Recoverable amount is higher of value in use और, uh, नेट सेलिंग प्राइस. आगे find out the amount of impairment loss, also show the asset in the balance sheet. तो सुनो, पहले हमें कैरिंग अमाउंट निकालनी पड़ेगी क्या? 8 लाख ये कॉस्ट है, less accumulated depreciation. Can I not say 80,000 into 7 years? 80,000 into 7 कितना आएगा? 5,60,000. So what is the carrying amount, friends?
Two lakh forty thousand is the carrying amount या बुक वैल्यू बोलता हूं बेटा। What is the recoverable amount? आपको क्या लगता है रिकवरेबल अमाउंट इज लोअर और carrying amount is higher than the recoverable amount? Carrying amount is higher than the recoverable amount, बराबर है? इंपेयरमेंट है क्या? Yes. What is the impairment? Two lakh forty thousand minus ninety thousand, one lakh fifty thousand is what? Impairment loss. ये कहां हिट करेगा? बैलेंस शीट असेट साइड और पी एंड एल अकाउंट ना, एक इफेक्ट पी एंड एल अकाउंट और एक असेट में से लेस। तो ये देखो पहले उन्होंने क्या निकाला, कैरिंग अमाउंट निकाला गया, फिर नाइंटी थाउजेंड के साथ कंपेयर किया, फिर इंपेयरमेंट लॉस वन लाख फिफ्टी थाउजेंड से यस। कैरिंग अमाउंट का फॉर्मूला मैंने आपको क्या बोला था, हालांकि एएस टेन में हमने इसको स्किप करके बोला था, एएस ट्वेंटी एट में देखेंगे। सो कैरिंग अमाउंट का formula cost less accumulated depreciation less accumulated impairment loss. इस बार इंपेयरमेंट लॉस कितना हो गया, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, और क्या है नाइंटी थाउजेंड पर आएगा। अबे इजी है कि नहीं है यार, पक्का जम जाएगा ना। तो एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन तक तो पता था, और एक नया आइटम क्या आ गया, इंपेयरमेंट लॉस। और इंपेयरमेंट लॉस कैसे निकाला समझ में आया? कैरिंग अमाउंट को किसके साथ कंपेयर किया, रिकवरेबल अमाउंट। पक्का। Question number one is done. Question number two, time pass. Ergo Industries Limited gives the following estimate of cash flows relating to property, plant and equipment. The discount rate is 15%. बेटा जी आपको मैं बता रहा हूं 2006 और 2002, हम 2021 में हैं, एग्रीड, 31 दिसंबर, और 2012 मतलब एक साल आगे हो गया क्या? सो वन, ये 15% मतलब बेटा कितना आएगा, 1 डिवाइड बाय 1.15। ये कैसे पता चल रहा है? ये आपको एफएम में पता चलेगा। 15% मतलब 15 बाय 100, सो 0.15 ये 1 में ऐड करने का, तो प्रेजेंट वैल्यू निकालना है तो लो कैलकुलेटर पर 1 डिवाइड बाय 1.15 is equal to कितना आएगा, 0.86995 ले लेता हूं। फिर वापस इज इक्वल टू प्रेस करो 0.7561, वापस प्रेस करो 0.6575, वापस प्रेस करो 0.5717, वापस प्रेस करो 0.4971। ये डिस्काउंटिंग फैक्टर है, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, वैल्यू इन यूज मिल जाएगा। यस, तो एक काम करते मल्टीप्लाई करते, एक छोटा सा मसला है यार, उनके डिस्काउंटिंग रेट और अपने डिस्काउंटिंग रेट थोड़े से अलग है, तो कुरकुर मत करना, तुमको समझ में आएगा, ठीक है। आगे क्या बोला बेटा, रेसिडुअल वैल्यू भी बताया थाउजेंड लैक्स। सो बेटा जी 2006 में ये तो कैश फ्लोज है, बट एक रेसिडुअल वैल्यू भी आपको 2006 में मिलेगी, यस और नो। सो उसके लिए भी डिस्काउंटिंग फैक्टर कितना 4971, और वो अमाउंट कितनी है 1000। बेटा रेसिडुअल वैल्यू का मतलब समझ में आ रहा है क्या? असेट को यूज करने के बाद में उसको कितने में बेचेंगे, तो वो भी तो कैश फ्लो से मिल रहा है ना आपको। असेट से कुल मिलाकर इतना फायदा मिलने वाला है। अब मल्टीप्लाई करके बताओ मुझे, 4000 into point eight six nine five, three four seven eight, फिर M plus point seven five six one into six thousand, four five three six point six, agreed, M plus, फिर मैंने लिखना है point six five seven five into six thousand is equal to three nine four five M plus, फिर eight thousand into point five seven one seven is equal to four five seven three point six M plus, फिर four thousand into point four nine seven one is equal to one nine eight eight point four M plus, और वन थाउजेंड ये तो डायरेक्ट हो जाता था, मुझे एम प्लस करना इसलिए ले रहा हूं, four nine seven one is equal to four nine seven one नहीं four nine seven point one M plus. Memory recover करेंगे तो कितना आया one nine zero one eight point seven. अब इसकी टोटल है तो मैंने प्रेजेंट वैल्यू ली। सो अभी आपको ये वैल्यू इन यूज मिली क्या? वैल्यू इन यूज मिली क्या? अब इसको किसके साथ कंपेयर करना है? कैरिंग अमाउंट या नेट सेलिंग प्राइस भी अगर दिए तो वो भी लेना है। रेसिडुअल वैल्यू तो दे, property plant and equipment purchase for forty thousand, useful life eight years. बेटा जी ये कब बाय किया था? टू थाउजेंड में बाय किया था। कितने साल हो गए? टू थाउजेंड एंड टू थाउजेंड वन, तो दो साल हो गए क्या? कैलकुलेटर पर लीजिए forty thousand divide by eight, five thousand, five thousand multiplied by two, ten thousand. So बेटा जी बुक वैल्यू कितनी होगी इसकी? फोर्टी थाउजेंड माइनस टेन थाउजेंड, ten thousand कैसे आया समझ में आया क्या? थर्टी थाउजेंड आया क्या? अच्छा, नेट सेलिंग प्राइस कितनी है? ट्वेंटी थाउजेंड। बेटा मेरा वैल्यू इन यूज इतना आया और नेट सेलिंग प्राइस कितनी है? Twenty thousand, whichever is higher, तो what is higher? Twenty thousand. So what is my recoverable amount? Recoverable amount is twenty thousand. Happy बेटा जी? अब ट्वेंटी थाउजेंड किसके साथ कंपेयर होगा? थर्टी थाउजेंड के साथ। तो मुझे बताओ carrying amount is more, yes और no? So is the asset impaired? Yes. By how much? Ten thousand.
ये बेटा 19025 आया था क्या? और फिर हमारा यार डेप्रिसिएशन में एक झोल कर दिया अपन ने। I am sorry, I am I am genuinely sorry. Residual value कौन लेस करेगा कमीनो? निकालो वापस से एक बार, बुक वैल्यू गलत निकाल दी हमने। 40,000 डेप्रिसिएशन निकालते, पहले कॉस्ट लेते हैं। कॉस्ट कितना है बेटू? नहीं, 40,000 ना, लेस एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन। और बेटा जी हमारे ईयर भी गलत ले लिए गए, 2000, 2001, बट हम इंपेयरमेंट कौन से तारीख का निकाल रहे बेटा जी? नहीं, कब बाय किया था असेट को? 1 1 2000, सो 2000 और 2001, तो दो ही साल का होना चाहिए ना रे। अच्छा, सो एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन कितना ले लेंगे राजू बेटा? I'll say 40,000 minus what is the residual value बेटा? Residual value at the end of 2006 कैसे ले सकता हूं भाई मैं? क्योंकि फिर तो 2000, 2001, 2, 3, 4, 5, 6, 7, नहीं ये तो 7 साल ही हो रहा है। कुछ तो क्वेश्चन में गड़बड़ी हुई है। ये क्वेश्चन मॉड्यूल का है क्या? एक बार मॉड्यूल में चेक करना पड़ेगा, कुछ प्रिंटिंग मिस्टेक है बेटा। I am sorry for that. Where is illustration 1 किधर है? यही था क्या क्वेश्चन?
3 साल का डेप्रिसिएशन कैसे ले रहे हो, मुझे समझ में नहीं आ रहा। Carrying amount at the end of 2001 मतलब 2 ही साल हुए ना, 2000 2001, क्योंकि उन्होंने क्या बोला है, असेट को कब एक्वायर किया है, 1/1/2000। सो 1/1/2000 मतलब 2000, 2001, 2 ही साल हुए। क्या लिखा है नोट में? है तिजायला शी भिखारी चले, तुम्हें समझे नहीं समझे क्या? मैं इधर तो मतलब काउंटिंग में क्यों गड़बड़ हो रही? इनके बाप का राज क्या बताया, अपन क्या लिखते हैं 20 और एक्स एक्स मतलब 20 20 पकड़ रहे हैं अपन। इनके बाप का राज क्या, in the year 2020 is the immediate preceding year before 2020, मतलब वो 2019 बोल रहे हैं। अरे बोलो ना कि 2019 में भाई क्या, हम कितने कंफ्यूज हो रहे हैं इधर। इधर लिख देते 2019, हाँ अब ठीक है। सो 19 20 21, 3 साल हो गए क्या? एग्रीड। तो अभी क्या 19 20 21 22 23 24 25 26, तो 26 की स्क्रैप वैल्यू, पहले क्या 7 साल आ रहा था, अब अपन कर सकते सॉल्व। देवा कितना घाण के लिए रे, तुम मेरे पास देख रहे घुर घुर कर, मैं समझ क्यों नहीं रही। हम्म, इसको थोड़ा सा चेंज करो बेटा, इधर ये 2019 लिख दो, क्लियर है? अब बेटा जी 3 साल का डेप्रिसिएशन लेना है तो हम क्या करेंगे, 40,000 माइनस स्क्रैप वैल्यू कितना है 1000 divide by what is the year बेटा 8 years into how many years 3 years, तो हमें एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन मिल जाएगा। बताओ कितना आएगा, 40,000 माइनस 1000 divide by 8 into 3, so 14,625 क्या, so can I not से 40,000 माइनस 14,625, सही है क्या? ये बुक वैल्यू आएगी क्या, 25,375, ये बुक वैल्यू है बेटा। रिकवरेबल अमाउंट कितनी है, higher of value in use and net selling price. अगर आपको याद होगा सो बेटा जी वैल्यू इन यूज कम था, 19,000 सम था, और नेट सेलिंग प्राइस कितना था 20,000। गुड़िया हम दोनों साथ साथ है कि अलग अलग है? नहीं नहीं अलग अलग है। ये देख मैं वापस बताता हूं तेरे को, ये इधर निकाला था 19,018, ये वैल्यू इन यूज था, और ये क्या था net selling price, recoverable amount is higher of that, तो हमने कौन सा लिया 20,000। बेटा जी if book value is greater than the recoverable amount there is an impairment loss. What is the impairment loss? 5375. Is that impairment loss?
यस और नो? तो जरा चेक करते हैं फर्स्ट आंसर बराबर मैच हो रहा है क्या। ये वैल्यू इन यूज तो बराबर आ गया था। कैलकुलेशन ऑफ कैरिंग अमाउंट बेटा जी 25,375 हमने बराबर निकाली थी क्या? फिर उन्होंने पूछ रहे वैल्यू इन यूज कितना है, 19,025 लैक्स, बराबर है। Recoverable amount is higher of value in use and net selling price, तो 20,000 लैक्स आएगा क्या? और रसगुल्ले बच्चों इंपेयरमेंट लॉस कितना आएगा, 5375, तो रिवाइज कैरिंग अमाउंट कितनी आएगी, 25,375 माइनस इंपेयरमेंट लॉस 5375, कितना रह गया, 20,000 रह गया क्या बेटा? What is the remaining useful life, 5 years. 20,000 minus 1,000, 1,000 is what, scrap value, अबे आए नहीं, सो 20,000 माइनस 1,000 डिवाइड बाय 5 कितना आएगा, 3,800। इज दैट ओके बेटा? एक बार क्वेश्चन को वापस देखो इधर क्या क्या पूछा था। कैरिंग अमाउंट ये आता है 3 साल का डेप्रिसिएशन लेस कर कर, दूसरा वैल्यू इन यूज वो डिस्काउंटिंग कर कर निकालते आता है, लास्ट में स्क्रैप वैल्यू भी ली जाएगी। Then third recoverable amount, net selling price और value in use whichever is higher. फिर नेक्स्ट डी इंपेयरमेंट लॉस, अगर carrying amount is greater than recoverable amount there is an impairment loss, 5375 आया था। फिर revise carrying amount, impairment loss less करने के बाद में रिवाइज कैरिंग अमाउंट आएगी जो कि कितनी थी, 20,000। फिर लास्ट में डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन कैसे करेंगे, twenty thou-, twenty, sorry, 20,000 revise carrying amount थी minus 1,000 scrap value divide by remaining useful life 5 years, क्योंकि 3 साल हो चुके थे। से यस। तो इस क्वेश्चन को लिखो प्रैक्टिस, ये आ सकता है एग्जाम में क्वेश्चन। बेटा क्वेश्चन नंबर फोर्थ देख लो तो एक बार, question number fourth, Venus Limited has a fixed asset which is carried in the balance sheet at rupees 500 lakhs. As at the date, value in use is 400 lakhs and net selling price is 375. So आप मुझे बताओ what we have to take? We have to take higher value in use or net selling price, whichever is higher. कितना लूं? Recoverable amount is 400 lakh, carrying amount कितना है? 500 lakhs, impairment है क्या? है क्या नहीं है? When carrying amount exceeds recoverable amount, there is an impairment loss. कितने का impairment loss है? 100 lakhs. So 100 lakhs provide करना, calculate the impairment loss 100 lakhs. और ये impairment loss की जर्नल एंट्री क्या है? P and L या रिवैल्यूएशन रिजर्व अगर है तो to what? Asset. And show how impairment loss will be shown in the balance sheet. तो हम क्या करेंगे? Cost less accumulated depreciation less impairment loss. Say sir no? Check करो, ये 400 लाख रिकवरेबल अमाउंट आया, इंपेयरमेंट लॉस 100 लाख आया क्या? बोलो भैया। और फिर next impairment loss to provision for impairment loss, ये तो सेम एंट्री हो गई सर, हम जो डेप्रिसिएशन की करते थे, डेप्रिसिएशन टू एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन या provision for depreciation, agreed. So now what is the cost of the asset बेटा?
500 लेस एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन दिया नहीं है, पता नहीं मुझे कितना है, लेस क्या कर देंगे हम, accumulated impairment loss, impairment loss कितना है बेटा जी, 100। सो हम कितने पे दिखा देंगे असेट को, 400। चेक कर लीजिए यही है क्या, 500 माइनस 100 is equal to what, 400। बोला हाँ, इजी पीजी। हाँ, क्वेश्चन नंबर 6, क्वेश्चन नंबर 6, एक सेकंड एक काम करते हैं, 6 के पहले और कोई है क्या बेटा? येलो का क्वेश्चन नंबर 2, येलो का क्वेश्चन नंबर 2 बेटा इंपेयरमेंट भी ऐसा हुआ है कि मैंने कुछ क्वेश्चन एडिशनल ले रखे हैं, अगर आपको जरूरत पड़ी तो हम लेंगे, नहीं तो नहीं लेंगे। Is that okay? Question number 2 मुझे पढ़कर बताइए आएगा क्या। X limited is having a plant asset carrying value of which is 100 lakhs on 31st March 2021. Its balance useful life is 5 years and residual value at the end of 5 years is 5 lakhs. Estimated future cash flows using the plant in next 5 years are as follows. कर पाएंगे आप इसको सॉल्व? डिस्काउंट रेट 10% दी है और नेट सेलिंग प्राइस भी दी हुई है। कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे? पक्का? So this is question number 2 is homework. Okay, can we people come down to question number 3, yellow 3। शांति से पढ़ना, इसमें रिवैल्यूएशन रिजर्व है। X limited purchased a PP 4 years ago for 150 lakh and depreciates it at 10% on SLM. At the end of fourth year, it has revalued the asset at 75 lakh and has written off loss on revaluation to P&L account. However, on the date of revaluation, the market price is 67.5 and expected disposal cost are 3 lakh. What will be the treatment in respect of impairment loss on the basis that fair value for revaluation purpose is determined by market value and value in use is estimated at 60 lakh? Tension मत लो, पहले हम कैरिंग अमाउंट निकालते हैं। सो बेटा जी कैरिंग अमाउंट कितनी होगी इन केस ऑफ रिवैल्यूड के केस में? Can I not से 150 स्क्रैप वैल्यू कुछ दी है क्या? नहीं। डिवाइड बाय व्हाट या into 10% into how much, 4 years. So ये एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन हुआ ना बेटा। सो 150 इंटू 10% इंटू 4, 60 आएगा। सो बेटा जी कैरिंग अमाउंट हमारी आएगी 150 माइनस 60 कितना आ जाएगा, 110। और फिर क्या बोल रहा है, उन्होंने इसको रिवैल्यू किया कितने में, 75 लाख में, 90 इट है नहीं, at the end of fourth year it has revalued the asset at 75 lakh, 90 आएगा। हाँ वो ठीक है, वो थोड़ा सा मैं दूसरा कुछ हो गया, 90। सो बेटा जी इसको रिवैल्यू किया 90 टू 75, तो हमने 15 लाख कहां पे मार दिया, पी एंड एल रिवैल्यूएशन। यहां तक एएस 10 काम कर रहा है। अब रिवैल्यूएशन में तुम्हें पता है क्या, जब तुम एएस 10 में जाते हो तो रिवैल्यूएशन करने के लिए आपको मार्केट प्राइस से कंपेयर करना पड़ता है। से यस, बट एएस 28 अदर लेवल ऑफ गधेड़ापन है। ये बोलता है सिर्फ नेट सेलिंग प्राइस, वो एएस 10 में किया, छोड़ो उसको। तो सेलिंग प्राइस कितनी है, 90, ये बोला ना, however on the date of revaluation the market price is 67.5 and expected disposal cost is 3 lakh. है तीजा आयला। तो एक काम करो, 67.5 माइनस 3 कितना आएगा बेटा, 64.5 है क्या नेट सेलिंग प्राइस। और दूसरा वाला कौन सा है, value in use is how much, is how much, 60, whichever is higher कितना लेंगे, 64.5। हमारे बुक्स में वैल्यू कितने की है, 75 लैक्स। सो कैरिंग अमाउंट अभी भी हायर है कि नहीं है, कितने से हायर है, कितना, 10 पॉइंट। सो क्या आपका इंपेयरमेंट लॉस 10.5 आएगा क्या? ये देखो 10.5 lakh should be recognised as an expense. तो अपन एक काम करें, पहले वर्किंग नोट देख लेते, क्या कैरिंग अमाउंट 75 लाख आएगा क्या? ये तो कर कर बताया था। फिर कैरिंग अमाउंट को किसके साथ कंपेयर करते हैं हम, नेट सेलिंग प्राइस और value in use which are is higher. Value in use दिया है क्या उसमें 60 लाख, और नेट सेलिंग प्राइस का फॉर्मूला क्या बताया था, selling price minus any expenses to sell, वही नेट सेलिंग प्राइस बनेगा ना। सो सेलिंग प्राइस कितनी थी आपकी, 67.5, उसमें से आपने कितना लेस किया, 3, सो कितना है 64.5। सर ये फेयर वैल्यू का कॉन्सेप्ट क्या है? अरे वो रीवैल्यूएशन के कॉन्सेप्ट में उन्होंने क्या किया, मार्केट वैल्यू ना लेते हुए फेयर वैल्यू ले ली। अब फेयर वैल्यू क्या होता है, कोई एक वैल्यूअर आता है और वो वैल्यूअर आकर उसकी वैल्यूएशन करता है।
मैं एक उदाहरण देता हूं आपको। तुम्हारे पास कोई गोल्ड है और गोल्ड की डिजाइनिंग है, तुम उसको गोल्ड के एक ऑर्नामेंट है, अगर तुम उसको जाके बेचोगे तो वो सिर्फ आपको गोल्ड की प्राइस देंगे, उसके मेकिंग चार्जेस नहीं देंगे। उसको मेल्ट करके कितना गोल्ड बन रहा है उतना गोल्ड का प्राइस देंगे उसका। बट अगर मान लो उसका फेयर वैल्यू निकाला जाए तो वो ज्वेलरी एज इट इज कितने में बिक सकती है ऐसा देखा जाएगा। तो जनरली ऐसा नहीं होता कि नेट सेलिंग प्राइस और फेयर वैल्यू दोनों सेम हो। मेरा कॉन्सेप्ट समझ आ रहा है? तुम कोशिश करना ज्वेलरी जाके बेचोगे, मतलब घर की चोरी करके मत ले जाना, बट अगर ज्वेलरी जाके बेचोगे तो आपको सिर्फ गोल्ड की कीमत मिलेगी। बट अगर मान लो किसी को ज्वेलरी पसंद आ रही है तो गोल्ड का पैसा देगा तो तुम नहीं बेचोगे शायद उसको, तुम उसको फेयर वैल्यू पर बेचोगे। सो जब पीपीई होता है तो पीपीई को यूज के बेसिस पर उसका कितना फेयर वैल्यू, उसके बेसिस पर उसका वैल्यूएशन किया जाता है। सही है। सो ए एस टेन में उन्होंने उसको फेयर वैल्यू पर लिया था, फेयर वैल्यू उनके हिसाब से 75 था। फिर हमने ए एस ट्वेंटी एट को अप्लाई किया, ए एस ट्वेंटी एट में हमें रिकवरेबल अमाउंट निकालनी थी, which is nothing but value in use और net selling price whichever is higher. Net selling price का फॉर्मूला है selling price minus expenses to sale. Is that okay बेटा? क्वेश्चन कर पाएंगे? सो लिख लो, रिसॉल्व एट होम। ये कर लोगे ना बे? Question number 6, this is the last question. From the following details of an asset, find out impairment loss, treatment of impairment loss and current year depreciation. So cost of the asset is 56, useful life is 10 years, salvage value is nil, current carrying value, I love you, 27.3, useful life remaining 3 years, recoverable amount 12 lakh, upward revaluation done इनके तो 14 लास्ट साल ही किया। तो उन्होंने क्या बोलते हैं, find out the impairment loss. बेटा रिकवरेबल अमाउंट दिया और 27.30 कैरिंग अमाउंट दिया, 27.3 और 12, एग्रीड। सो ये है आपका क्या कैरिंग अमाउंट है ना, और ये क्या है रिकवरेबल अमाउंट है। सो बेटा जी आपको समझ में आ रहा होगा कि इंपेयरमेंट लॉस है। सो 27.3 माइनस 12 कितना आ रहा है, 15.3 का इंपेयरमेंट लॉस है क्या? अब 15.3 का इंपेयरमेंट लॉस पहले कहां जाएगा, रिवैल्यूएशन सरप्लस, क्योंकि अगर रिवैल्यूएशन सरप्लस है तो किसको हिट करेगा, रिवैल्यूएशन को, और फिर बचा हुआ कहां जाएगा, पी एंड एल। तो मेरी एंट्री होगी revaluation reserve 14, फिर पी एंड एल अकाउंट 1.5 कैसे बेटा, 1.3 ना, एंड टू व्हाट पीपी ना, टू पीपी कितना आ जाएगा 15.3, या आप एक्यूमुलेटेड इंपेयरमेंट लॉस भी बोल सकते हो। एग्रीड। अब आपकी पीपी कितने रुपए की आ गई बेटा जी, 12 पर आ जाएगी ना, क्योंकि 27.3 में से 15.3 माइनस हो जाएगा तो 12 की बन जाएगी। सही यस। अब बेटा जी 12 माइनस सैल्वेज वैल्यू कितनी है, 0, डिवाइड बाय 3 इयर्स, कर कर बताओ, चार, चार डिप्रिसिएशन आएगा क्या? ए बाबा क्या झाले रे, अभी अपना भी 1.3 आया था क्या? हाँ 1.3 आया था ना पी एंड एल। ये देखो impairment loss 15 lakh 30,000, impairment loss charge to revaluation reserve 14 lakh, और ये कितना आएगा 1 लाख 30,000। और अभी हमारी असेट की वैल्यू में से हमने कितना माइनस कर दिया 15 लाख 30,000, तो 27.30 माइनस 15 लाख 30,000 किया तो कितना वैल्यू बच जाएगा 12 लाख। अबे हाँ या नहीं, ये समझ में आ रहा है ना? कितना है उसका कैरिंग अमाउंट 27.3 है ना, लेस इंपेयरमेंट लॉस, वो कहां कहां चार्ज हुआ वो छोड़ो, इंपेयरमेंट लॉस कितना है 15.3, तो कितना वैल्यू बच गया 12। अब ये डिप्रिशिएट होगा ना रिमेनिंग यूजफुल लाइफ में, सो 12 डिवाइड बाय 3 इयर्स, प्रत्येक साल 4 लाख का डिप्रिसिएशन आएगा क्या? Therefore depreciation for the current year is how much, 4 lakh. तो जितने क्वेश्चंस मैंने आज कराए वो आपको रिक्वेस्ट है कि रिवाइज करना वापस, पक्का। और एक क्वेश्चन मेरी तरफ से लेके जाओ, क्वेश्चन नंबर 3, ब्लू 3, ब्लू 3, वो थोड़ा सा एक डिप्रिसिएशन वाला पार्ट क्रिटिकल जाएगा, बट ठीक है कल संभालता है मैं। हाँ अच्छा कल कितने बजे मिलेंगे पता है अपन? वो हेमंत को पूछ रहे हो, छुट्टी चल रही है इलेवन ट्वेल्थ की, तो मैं थोड़ा जल्दी आ जाऊंगा। प्रेम से बाय बाय बोलो, बाय बाय।
Sir A S nineteen
ये सुनना, थोड़ा सा रिकॉर्डिंग बंद कर देगा क्या तू?
A S nineteen release हो गया।
रिकॉर्डिंग बंद कर देगा क्या? ये रिकॉर्डिंग बंद करना, रहने दे, रहने दे, रहने दे, रहने दे, स्ट्रीमिंग बंद मत करना।